हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की क्लास में। दोस्तों आज की इस क्लास में चर्चा करेंगे रैंकिंग टेस्ट की एक वेरी इंपॉर्टेंट टाइप पर, जिसका नाम है स्थान परिवर्तन पर आधारित प्रश्न। दोस्तों इस टाइप से संबंधित जो क्वेश्चन आते हैं इनमें स्टूडेंटों को बहुत ज्यादा डाउट रहता है, यानी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन। तो दोस्तों आज की क्लास में इस टाइप से संबंधित जितने भी डाउट होते हैं वो सारे डाउट खत्म हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को शुरू से अंत तक आपको पूरा देखना है, क्योंकि इस वीडियो में हम इस टाइप के तीन चार क्वेश्चनों पर चर्चा करेंगे। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन है, किसी पंक्ति में विजय बाएं से पंद्रहवां है और मनोज दाएं से बारहवां है। यदि ये दोनों अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो विजय बाएं से बीसवां हो जाता है। तो बताएं पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति है। दोस्तों पहले कॉन्सेप्ट को समझिए, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चनों में कॉन्सेप्ट ही ज्यादा काम आएगा। ट्रिक भी होती है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चनों की ट्रिक उल्टी सीधी लंबी चौड़ी होती है, तो ट्रिक को आप भूल जाओगे लेकिन कॉन्सेप्ट को कभी भी नहीं भूल सकते। हालांकि अपन दोनों चीजों का इस्तेमाल करेंगे इस क्लास में। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यह एक पंक्ति हो गई, यह पंक्ति का बायां और यह पंक्ति का दायां। इस पंक्ति में विजय बाएं से पंद्रहवां है, विजय बाएं से पंद्रहवां है, ठीक है, और मनोज दाएं से बारहवां है, मनोज दाएं से बारहवां है। अब देखिए आगे क्या कहा गया क्वेश्चन में, यदि ये दोनों अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो विजय बाएं से बीसवां हो जाता है। ये दोनों अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं, यानी विजय मनोज के स्थान पर चला जाता है और मनोज विजय के स्थान पर आ जाता है, तो विजय बाएं से बीसवां हो जाता है। तो दोस्तों देखिए, हालांकि हम इसी पंक्ति में क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी खिसपिस हो जाएगी, इसलिए हम एक दूसरी पंक्ति और बनाते हैं। ये लीजिए, यह पंक्ति का बायां और ये पंक्ति का दायां। अब देखिए ये स्थान कौन सा है, पंद्रहवां, लेकिन यहां पर कौन आएगा, विजय नहीं आएगा, मनोज आएगा, क्योंकि ये दोनों आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं। यहां पर कौन आएगा, ये बारहवां स्थान है, यहां पर कौन आएगा, विजय। अब इन दोनों ने अपना स्थान अदल बदल कर लिया। अब स्थान अदल बदल करने के पश्चात विजय बाएं से बीसवां हो जाता है, ये विजय बाएं से बीसवां हो जाता है इधर से, ठीक है। और हमसे पूछा गया है कि बताओ इस पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति है। तो दोस्तों मैंने आपको कुल व्यक्ति ज्ञात करने का एक सूत्र बताया था कि लेफ्ट प्लस राइट माइनस एक, यानी किसी एक व्यक्ति का दोनों तरफ से स्थान और उन स्थानों को जोड़ दो माइनस एक कर दो। तो कौन ऐसा व्यक्ति है जिसका दोनों तरफ से स्थान है? मनोज का तो बाएं से ही है, विजय का बाएं से भी है और दाएं से भी है। तो लेफ्ट प्लस राइट माइनस एक, विजय का बाएं से कौन सा स्थान है, बीसवां, प्लस दाएँ से यानी राइट से बारहवां माइनस एक, बीस और बारह बत्तीस, बत्तीस माइनस एक करेंगे तो इकतीस। इस पंक्ति में टोटल इकतीस व्यक्ति है। तो दोस्तों ये तो था कॉन्सेप्ट। अब इसकी ट्रिक देखिए। ट्रिक है एक का नया, एक व्यक्ति का नया स्थान प्लस दूसरे का पुराना माइनस एक। ये ट्रिक है दोस्तों इतनी लंबी, और दूसरे क्वेश्चन आएँगे उनके लिए अलग से ट्रिक होगी, तो आपको ट्रिक पर नहीं जाना, कॉन्सेप्ट को याद रखना। अब देखिए एक का नया, नया किसका दिया है? विजय का बाएँ से बीसवां हो जाता है, विजय का बाएँ से बीसवां हो जाता है, तो ये ये वाला नया है, तो एक का नया प्लस दूसरे का पुराना, दूसरे का पुराना, दूसरा कौन बचा फिर? मनोज, मनोज का पुराना कौन सा है? दाएँ से बारहवां, तो बारह माइनस एक, बीस और बारह बत्तीस माइनस एक करेंगे तो वही आ जाएगा अपन का इकतीस। ठीक है दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए, हाँ तो दोस्तों ये रहा अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है, लड़कों की एक कतार में आनंद बाएँ से ग्यारहवां है और राजू दाएँ से पांचवा है। जब ये दोनों आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो आनंद बाएँ से पच्चीसवां हो जाता है, तो बताएँ दाएँ से राजू का क्या स्थान होगा। तो दोस्तों देखिए इस क्वेश्चन में हमसे राजू का दाएँ से स्थान पूछा है, कुल व्यक्ति नहीं पूछे, किसी व्यक्ति का दूसरे तरफ से स्थान पूछा है, यानी एक तरफ से दिया है दूसरे तरफ से पूछ रहा है। तो देखिए यह पंक्ति का बायां और यह पंक्ति का दायां। देखिए एक कतार में आनंद बाएँ से ग्यारहवां है, आनंद बाएँ से कौन सा है? ग्यारहवां, ठीक है, और राजू दाएँ से पांचवा है, और राजू दाएँ से पांचवा है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। जब ये दोनों आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो आनंद बाएँ से पच्चीसवां हो जाता है। जब ये दोनों आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो आनंद बाएँ से कौन सा हो जाता है? पच्चीसवां। ठीक है, अब देखिए ये ग्यारहवां स्थान है और ये पांचवा, ये दाएँ से पांचवा और ये बाएँ से ग्यारहवां। आनंद की जगह पर कौन आएगा? राजू, तो यहाँ पर राजू। ठीक है, यहाँ पर कौन आएगा? यहाँ पर राजू है तो यहाँ पर आ जाएगा आनंद।
अब दोस्तों इन दोनों ने अपने स्थान अदल बदल कर लिए। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि तो आनंद बाएं से पच्चीसवां हो जाता है, आनंद बाएं से पच्चीसवां हो जाता है, ये लो आनंद बाएं से पच्चीसवां हो गया। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, तो बताएं दाएं से राजू का क्या स्थान होगा, दाएं से राजू का कौन सा स्थान होगा। बाएं से तो ग्यारहवां है, लेकिन दाएं से बताओ दाएं से राजू का कौन सा स्थान होगा। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था दूसरे तरफ से किसी व्यक्ति का स्थान ज्ञात करना है तो कुल माइनस दिया गया स्थान प्लस एक। तो कुल व्यक्ति कितने हैं इस पंक्ति में, तो पहले हमको कुल व्यक्ति निकालने पड़ेंगे। तो देखिए किससे निकालेंगे, आनंद से, आनंद का दाएं से पांचवा, बाएं से पच्चीसवां, पच्चीस और पांच तीस, तीस माइनस एक करेंगे तो उनतीस, टोटल निकाल लिए उनतीस आ गया। लेकिन हमसे पूछ रहा है कि बताओ राजू का दाएं से कौन सा है, तो टोटल माइनस दिया गया स्थान कौन सा दिया है, ग्यारहवां, परिवर्तन के बाद का लेना है ग्यारहवां, प्लस एक, उनतीस माइनस ग्यारह करेंगे तो कितना आएगा अठारह, अठारह प्लस एक बराबर उन्नीसवां स्थान होगा राजू का दाएं से। यह है हमारा आंसर है। ठीक है दोस्तों, अब जब इस टाइप के क्वेश्चनों में किसी व्यक्ति का दूसरे तरफ से स्थान पूछा जाए तो उसके लिए एक ट्रिक है। देखिए, एक का पुराना स्थान, ठीक है, प्लस दूसरे के, दूसरे के नए व पुराने स्थानों का अंतर। कितनी बड़ी हो गई दोस्तों ट्रिक, इसीलिए तो कह रहा हूं आपको इस टाइप के क्वेश्चनों को ट्रिक से सॉल्व नहीं करना है, यानी ट्रिक का इस्तेमाल, ट्रिक याद नहीं करनी, कॉन्सेप्ट को समझो बस। अब देखिए एक का पुराना और दूसरे के नए व पुराने स्थानों का अंतर। एक का पुराना किसका लेना पड़ेगा, पुराना पहले इसका ले, दूसरे के नए व पुराने स्थानों का अंतर। दूसरा कौन है जिसका नया पुराना दोनों स्थानों का अंतर है, तो देखिए आनंद का बाएं से ग्यारहवां है और आनंद परिवर्तन के पश्चात आनंद का बाएं से पच्चीसवां हो जाता है। इसका आनंद का एक तो नया हो गया और आनंद का ये पुराना, तो पच्चीस माइनस ग्यारह कितना आएगा, चौदह। ठीक है, अब किसका लेना है, एक का पुराना, फिर दूसरा कौन बचा, राजू, राजू दाएं से पांचवा आ गया आंसर चौदह पांच उन्नीस। ठीक है दोस्तों, लेकिन ट्रिक क्या है दोस्तों, ये ट्रिक उल्टी सीधी ट्रिक है, दोनों जगह अलग अलग ट्रिक का इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए आप भूल जाओगे, तो आपको कॉन्सेप्ट को तो याद रखना ही है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं जिससे सारी चीजें क्लियर हो जाएं। ठीक है, हाँ तो दोस्तों ये रहा अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है, एक कतार में दीपा बाएं से नौवीं है और विजय दाएं से तेरहवां है। जब ये दोनों आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो दीपा बाएं से सत्रहवीं हो जाती है। तो बताएं कतार में कुल कितने व्यक्ति है तथा विजय का दाएं से कौन सा स्थान है। तो दोस्तों देखिए यह पंक्ति हो गई, यह पंक्ति का बायां और यह पंक्ति का दायां। ठीक है, अब देखिए इस कतार में दीपा बाएं से कौन सी है? नौवीं दीपा। ठीक है, विजय दाएं से कौन सा है? तेरहवां। विजय दाएं से तेरहवां। ठीक है, अब ये दोनों आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं, तो दूसरी पंक्ति बना ले अपन, ये बायां और ये दायां। अब देखिए जब ये दोनों आपस में स्थान अदल बदल कर लेते हैं तो दीपा बाएं से सत्रहवीं हो जाती है, दीपा बाएं से सत्रहवीं हो जाती है। अब देखिए ये स्थान ज्यों के त्यों रहेंगे, लेकिन ये व्यक्ति आपस में स्थान अदल बदल करते हैं, तो दीपा यहां पर आ जाएगी और विजय यहां पर आ जाएगा। ठीक है, अब स्थान परिवर्तन करने के पश्चात दीपा बाएं से सत्रहवीं हो जाती है, दीपा बाएं से सत्रहवीं हो जाती है। ठीक है दोस्तों, बन गया डायग्राम। अब देखिए हमसे क्या पूछा गया है कि बताएं कतार में कुल कितने व्यक्ति है। तो कतार में कुल व्यक्ति निकालने का सूत्र मैंने आपको बताया था, किसी एक व्यक्ति के दोनों स्थानों को जोड़ दो माइनस एक कर दो। तो ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिनका जिसका दोनों तरफ से स्थान है? दीपा का दोनों तरफ से स्थान है, बाएं से सत्रहवां, दाएं से तेरहवां और माइनस एक, सत्रह और तेरह तीस, तीस माइनस एक करेंगे तो गुण तीस। ठीक है, पहले यानी पहला क्वेश्चन जो पूछा कुल कितने हैं, तो कुल तो गुण तीस है। अब पूछ रहा हमसे बताइए विजय का दाएं से कौन सा स्थान होगा, विजय का दाएं से कौन सा स्थान होगा। तो टोटल, टोटल कितने, उनतीस माइनस दिया गया स्थान नौ प्लस एक, उनतीस माइनस नौ करेंगे बीस, बीस प्लस एक इक्कीस, ये हमारा।